अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कष्ट होगा आपको? वही कश्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लालची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू उनकी विद्वाओं की चीखें और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सेनाओ का जो सरहोदों पे जो युद होता है वो सिर्फ सरकार का होता है क्या उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक जब महात्मा गानी जी ने कहा था अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में तो उनके बनाए हुए हर उत्पादन का वहिश्कार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद में हिस्सा ले क्योंकि लदाक सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है भारत की असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है हम उसे किसी तरह से दुश्मनों के उनके गंदे इरादों में सफल नहीं होने दे सकते तो क्या हम लोगों को इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए कि जो Chinese जितनी भी goods हैं, जितने भी उनके products हैं, जिन भी companies में उन्हों इन्वेस्ट किया हुआ है, उनसे उनको returns आते हैं, revenues आते हैं, organizations हैं, उन सब का वही शकार करें, ताकि वो उस संपत्ती से जो यहां से इंडिया से materia करके जाते हैं, उस संपत्ती से हत्यार खरीत के हमारे सैनिको के सिने चन्य करते हैं, तो क्या हम इस युद में हम आजना दे सकते हैं, आप बताईए, यह क्या हमारा कर्तव्य नहीं है कि हम अपनी सेनाओं का और अपने सरकार का साथे तो हमें पतिग्या लेते हैं कि हम आत्म निर्भर बनेंगे और चाइनीज गुड्स को बिल्कुल बॉयकॉट करेंगे और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे जय हिंद